हेलो स्टूडेंट, आज के लेक्चर में हम लोग एडिशन modulo की एक एग्जांपल सॉल्व करेंगे। देखिए एडिशन modulo का एग्जांपल क्या है। Example, proof that Z four equals to zero one two three. ये सेट में फोर एलिमेंट है, ये एक फाइनाइट नंबर ऑफ सेट है, is an abelian group with respect to addition modulo four. Means ये सेट है, फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट दिया हुआ है, उसमें ऑपरेशन बोल रहा है कि एडिशन modulo का ऑपरेशन लगाइए। देखिए फाइनाइट नंबर ऑफ सेट जब भी, भी होता है उसमें हम लोग क्ले टेबल लगाते हैं। देखिए ग्रुप कैसे बनता है, सेट और ऑपरेशन। सेट में यहाँ पर फोर एलिमेंट है और ऑपरेशन में कितने एलिमेंट है, ऑपरेशन कौन सा वाला ऑपरेशन दिया हुआ है, एडिशन modulo फोर का ऑपरेशन दिया हुआ है। वो बोल रहा है ये set with respect to operation is an abelian group. चलो हम लोग टेस्ट करते हैं। जेड फोर में number of element are zero one two three. जब भी भी सेट में फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट होगा तभी हम उसको कंपोजिशन टेबल में सॉल्व करेंगे। देखिए मैं कंपोजिशन टेबल बना रही हूँ, उसको क्ले टेबल भी बोलते हैं। Number of element in the set zero one two three, number of element zero one two three. देखिए इसमें ऑपरेशन कौन सा वाला दिया हुआ है, एडिशन modulo एम, तो एडिशन modulo फोर। देखिए जीरो प्लस जीरो कितना होगा, जीरो। तो जीरो प्लस वन कितना होगा, वन होगा। वन को हम लोग फोर के साथ डिवाइड नहीं कर सकते। जीरो प्लस टू कितना होगा, टू। टू को हम लोग फोर के साथ डिवाइड नहीं कर सकते। जीरो प्लस थ्री कितना होगा, थ्री होगा। थ्री भी not divisible by four, so ये एज इट इज रहेगा। देखिए वन प्लस जीरो कितना होगा, one. One is also not divisible this. So one plus one कितना होगा, टू। टू भी नहीं होगा। वन प्लस टू क्या होगा, थ्री होगा। वन प्लस थ्री क्या होगा, फोर होगा। फोर फोर के साथ डिविजिबल है, इसलिए फोर को मैंने जब भी, भी फोर के साथ डिवाइड किया तो रिमाइंडर कितना आया, जीरो आया। हम लोग जानते हैं एडिशन modulo में कैसे करते हैं, दो एलिमेंट को ऐड कर देते हैं उसके बाद डिवाइड करते हैं अकॉर्डिंग टू द प्रॉपर्टी और फॉर्मूला। उसके बाद देखिए टू प्लस जीरो क्या होगा, टू होगा। टू प्लस वन कितना होगा, थ्री होगा। टू प्लस टू क्या होगा, फोर होगा। फोर को फोर के साथ डिवाइड करने पर रिमाइंडर जीरो आता है। टू प्लस थ्री कितना आएगा, फाइव आएगा। फाइव को आप लोग फोर के साथ डिवाइड करने पर रिमाइंडर वन आएगा। थ्री प्लस जीरो कितना होगा, थ्री होगा। थ्री प्लस वन कितना होगा, फोर। फोर को फोर के साथ डिवाइड करने पर रिमाइंडर कितना आता है, जीरो। थ्री प्लस टू क्या होगा, फाइव। फाइव को फोर के साथ डिवाइड करने पर रिमाइंडर कितना आता है, वन। थ्री प्लस थ्री क्या होगा, सिक्स होगा। सिक्स को जब भी आप फोर के साथ डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, फोर वन जा फोर, सो रिमाइंडर आएगा टू। यहाँ से हम लोग को पता चला जब फोर मतलब क्या होना है, फोर फोर होना चाहिए और ग्रेटर देन फोर फाइव सिक्स ये सब नंबर डिवाइड करते हैं सिक्स फोर के साथ। सो रिमाइंडर जितना आएगा हम लोग लिखेंगे। देखिए ये प्रॉपर्टी, ये टेबल एबिलियन ग्रुप है कि नहीं हम लोग टेस्ट करेंगे। एबिलियन ग्रुप होने के लिए वो पांचों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करना चाहिए। पहला प्रॉपर्टी है क्लोजर प्रॉपर्टी, उसके बाद आता है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, उसके बाद आता है आइडेंटिटी प्रॉपर्टी, उसके बाद आता है इनवर्स, उसके बाद आता है एबिलियन ग्रुप और कम्यूटेटिव ग्रुप। हम लोग टेस्ट करेंगे एक एक प्रॉपर्टी। क्लोजर प्रॉपर्टी का मतलब क्या है? इन चारों एलिमेंट से आप कोई दो एलिमेंट लीजिए, उसमें एडिशन modulo का ऑपरेशन कीजिए तो रिजल्ट क्या आना चाहिए, ये चारों में से ही एक आना चाहिए। देखिए हम लोग ने ये चारों एलिमेंट को ऑपरेट किया तो रिजल्ट हम लोग को जो भी मिला आफ्टर कंपोजिशन वो चारों में से ही एक है। That means ये क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड कर रहा है। सिमिलरली एसोसिएटिव में तीन कोई भी एलिमेंट ले लीजिए, ऑपरेशन कर दीजिए तो ये चारों एलिमेंट से ही एक आएगा। That means ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी भी होल्ड कर रहा है। उसके बाद देखिएगा आइडेंटिटी हो रहा है कि नहीं। देखिए जीरो के साथ क्या ऐड करने पर हम लोग को जीरो मिला, जीरो। जीरो के साथ क्या ऐड करने पर हम लोग को वन मिला, वन के साथ क्या ऐड करने पर हम लोग को वन मिला, जीरो। टू के साथ क्या ऐड करने पर हम लोग को टू मिला, जीरो। थ्री के साथ क्या ऐड करने पर हम लोग को थ्री मिला, जीरो। सो यहाँ पर ये होता है जीरो होता है एडिशन आइडेंटिटी प्रॉपर्टी होल्ड कर रहा है। मतलब जीरो को जीरो के साथ ऐड करने पर जीरो आता है, वन को जीरो के साथ ऐड करने पर वन आता है, टू को जीरो के साथ ऐड करने पर टू आता है, थ्री को जीरो के साथ ऐड करने पर थ्री आता है। सो यहाँ से हम लोग क्लियर हो गए थे ये वाला फर्स्ट रो में जो एलिमेंट है वो हमारा आइडेंटिटी एलिमेंट हो गया, आइडेंटिटी भी एग्जिस्ट कर रहा है। उसके बाद देखिए इनवर्स हो रहा है कि नहीं। देखिए फर्स्ट रो में जीरो यहाँ पर है, सेकेंड रो में जीरो यहाँ पर है, थर्ड रो में जीरो यहाँ पर है, फोर्थ रो में जीरो यहाँ पर है। ये जीरो हम लोग को कैसे मिला? That means zero कैसे मिला? That means zero का इनवर्स क्या हो गया, जीरो। वन का इनवर्स एलिमेंट क्या हो गया, थ्री। सो टू का ये जीरो हम लोग को कैसे मिला, टू का इनवर्स एलिमेंट टू हो गया। ये जीरो हम लोग को कैसे मिला, थ्री का इनवर्स एलिमेंट वन हो गया। सो इसमें ये क्या पता चला, ये आ, इनवर्स प्रॉपर्टी भी होल्ड कर रहा है। देखिए एग्जाम में आप लोग कैसे लिखोगे ये तो समझने की बात है, समझ गए उसके बाद कैसे लिखना है। क्लोजर एग्जाम देखिए, closure axiom means closure property, all the entry in the table are the element of G4, Z4, the closure axiom is satisfied. समझ गए। G2 क्या है, एसोसिएटिव एक्सियम।
देखिए कंसिडर किए three element, one addition modulo two कितना होगा, टू प्लस वन थ्री होगा, three addition modulo three, three plus three क्या होगा, सिक्स होगा। सिक्स को आप लोग फोर के साथ डिवाइड करने पर हमको रिमाइंडर कितना मिलेगा, टू मिलेगा। देखिए इस तरह से यहाँ पर थ्री प्लस टू कितना होगा, फाइव, फाइव को आप लोग फोर के साथ डिवाइड करने पर रिमाइंडर कितना मिलता है, वन मिलता है। सो वन प्लस वन कितना होगा, टू, इक्वल हो गया। Associative axiom is satisfied in Z four. Similarly देखिए जी थ्री में आइडेंटिटी एग्जाम क्या है, आइडेंटिटी प्रॉपर्टी होल्ड कर रहा है कि नहीं। The row leaded by the element zero is identically to the top row, zero is the identity element, so zero belongs to Z four. समझ गए। उसके बाद देखिए इनवर्स एग्जाम होल्ड कर रहा है कि नहीं। इनवर्स एग्जाम में क्या, जीरो का इनवर्स जीरो, वन का इनवर्स थ्री, टू का इनवर्स टू, थ्री का inverse one. So Z four with respect to addition modulo four is a group. Commutative axiom hold, so Z4 with respect to addition modulo 4 is an abelian group. समझ गए। देखिए और एक एग्जांपल लेते हैं, prove that Z10, Z10 में ये नंबर ऑफ एलिमेंट दिया हुआ है one three seven nine, addition modulo ten ये दिया हुआ है element is an abelian group with respect to multiplication modulo ten. यहाँ पर दिया हुआ है मल्टीप्लिकेशन मॉडुलर टेन। प्रीवियस एग्जाम्पल में हम लोग एडिशन मॉडुलो में बारे में एक एग्जाम्पल किए थे, अभी हम लोग मल्टीप्लिकेशन मॉडुलो के बारे में कुछ करेंगे। देखिए मल्टीप्लिकेशन मॉडुलो ये फाइनाइट नंबर ऑफ का एलिमेंट है। फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट को हम लोग कैसे करेंगे क्ले टेबल में। देखिए क्ले टेबल मैंने बना दिया यहाँ पर। क्ले टेबल में कितने एलिमेंट है, one three seven nine, one three seven nine. Multiplication modulo देखिए one multiplication one one, one multiplication three three, one multiplication seven seven, मतलब ये देखिए टेन से बड़ा नहीं हो रहा है। One multiplication nine nine, similarly three multiplication one three, ये भी लेस हो रहा है। Three multiplication three nine, three multiplication seven twenty one हो गया। ये क्या है, टेन से ग्रेटर है, सो ये डिवाइडेड हो जाएगा। टेन टू जा twenty, so remainder is one, so answer कितना हो गया वन। तो three multiplication nine twenty seven, twenty seven greater than ten, so ये भी डिवाइड होगा। So twenty seven divided by ten, so कितना आएगा टू जा twenty, so remainder is seven. So seven one जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन ग्रेटर हो गया। उसके बाद देखिए ट्वेंटी वन को टेन के साथ डिवाइड करने पर रिमाइंडर वन आएगा। सेवन सेवन मल्टीप्लाई कीजिए फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन भी ग्रेटर देन टेन हो रहा है, सो फोर्टी नाइन को आप डिवाइड कीजिए टेन के साथ, टेन फोर जा forty, so remainder is nine. Similarly इस तरह से आप लोग कंप्लीट कंपोजिशन टेबल निकालेंगे। अभी देखेंगे एक एक प्रॉपर्टी आप लोग देखेंगे। देखिए ये चारों एलिमेंट है वन थ्री सेवन एट, यहाँ पर भी देखिए वन थ्री सेवन एट। इसको हम लोगों ने जब भी मल्टीप्लिकेशन modulo किया, जो भी कंपोजिशन निकला, ये चारों एलिमेंट से ही एक आया है। That means ये क्लोजर प्रॉपर्टी और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड कर रहा है। देखिए ये हो गया आइडेंटिटी, कैसे वन के साथ क्या मल्टीप्लाई करने पर वन आता है वन, थ्री के साथ क्या मल्टीप्लाई करने पर थ्री आता है वन, सेवन के साथ क्या मल्टीप्लाई करने पर सेवन आता है वन, नाइन के साथ क्या मल्टीप्लाई करने पर नाइन आता है वन। That means ये आइडेंटिटी प्रॉपर्टी भी होल्ड कर रहा है। Next property is inverse. Inverse देखिए कैसे निकालेंगे। देखिए सब रो में वन है कि नहीं, आइडेंटिटी एलिमेंट है कि नहीं है। सो ये आइडेंटिटी एलिमेंट हम लोग को कैसे मिला, वन कैसे मिला, सो वन वन इस तरह से मिला। So one one inverse is one. देखिए सिमिलरली ये वन कैसे मिला, three inverse element is seven. ये कैसे मिला, seven inverse element is three. Nine कैसे मिला, nine inverse element is nine. देखिए ये सब प्रॉपर्टी होल्ड कर रहा है, that means ये क्या हो गया, एक एबिलियन ग्रुप हो गया। आप लोग कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी चेक कर लीजिए। उसके बाद देखिए ये बात दो ठो एग्जाम्पल है, आप लोग खुद करना। देखिए proof that G equals to इस सेट दिया हुआ है zero one two three four five number of element is an abelian group under addition modulo six. Group check करने, चेक करने के लिए हम लोग को सेट चाहिए और ऑपरेशन चाहिए। देखिए ऑपरेशन एडिशन modulo का दिया हुआ है, सेट दिया हुआ है, इजीली चेक कर सकते हैं। ये और एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, proof that G equals to one two three four is an abelian group under multiplication modulo five. Thank you student, आज के लिए बस इतना ही।